हेलो प्यारे साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग आसा करता अच्छे होंगे और उत्तर परदेश पुलिस का फॉर्म भर चुके होंगे और फॉर्म भनने के बाद में अपनी रंडीती के साथ त्यारी अच्छे से कर रहे होंगे क्योंकि आपका एक्जाम अठा रहे फरव मिलता है और इसमें जो है आपका मेंडिकल सुविदा है के नहीं है सारे बिंदू पर मैं बात करने वाला हूं इस वीडियो को लाश्ट देखिए और वीडियो देखने के बाद में आपका कोई भी डाउट नहीं बचेगा उत्तर प्रदेश पुलिस की जोग प्रोफाइल स कितना होगा छुटी कितनी मिलेगी ट्रेनिंग कितने दिन की होगी आवास मिलेगा नहीं मिलेगा मेडिकल सुविदा हो मिलेगी या नहीं मिलेगी पोस्टिंग होगी कहां पर होगी ट्रेनिंग के दोरान वेतन कितना मिलेगा ठीक है दोस्तों तो सबसे पहले बात कर लेते वेतन की, क्योंकि वेतन के लिए ही हम लोग सबसे पहले नोकरी करते हैं, क्योंकि अपना परिवार तो वेतन से ही चलता है तो इसमें देखे, ग्रेड पे आपका 2000 है, बेसिक पे की हम बात करें तो 21-700 आपका बेसिक पे होता है, ठीक है आपका अभी 46 है, तो 4% फिर पढ़ जाएगा तो 50% आपका दिये हो जाएगा तो 10-850 आपका दिये होगा मोटरफाइकल भत्ते की हम बात करें तो 200 मिलता था, अभी 500 मिलता है मकान किराय भत्ते की बात करें तो 1200 मिलता था, और कुछ जगे जो है, 2400 ये मतलब मिलता है, शिटी के हिसाब से जैसे महानगर है, जैसे का आघरा में है तो आघरा में 2400 रुप्य मिलता है और जो छोटी सिटी होती है, छोटे ग्रामनी छेत्र के होती है, तो वहाँ पर 1200 रुप्या फिक्स है, ठीक है, इसके बाद में भोजन का भोजन का आपका जो है ये पोश्टी का हर भत्ता जो है 1875 रुपिया यहाँ पर मिलता है इसमें और किट मैंटेनेंस का भत्ता जो है 188 रुपिया है ठीक है इसके बाद हम बात करते हैं कुछ कटता भी है मिलने के साथ साथ में कुछ कटता भी है पैसा अब देखे क NPS के तहती लग रहे हैं बाकी आगे चल के अगर कोई बदलाब होगा तो बात अलग है बाकी अभी जो है आप NPS के तहती नोकरी पर आ रहे हैं तो यहां पर बेसिक पे और महगाई भत्ते का 10% आपका काइट लिया जाता है 3168 रुपए यहां पर आपके कटेंगे society deduction में 31 रुपए कटेंगे GIS group insurance scheme INS मतलब यहां पर 30 रुपए आपके यहां भी कटेंगे इसका फायदा आज नहीं इसका फायदा आपको जो है बाद में मिलने बाला है ठीक है GIS save में भी आपके 70 रुपए कटेंगे total जो आपका deduction होगा और कितना मिलेगा भी देख लेते हैं देखे 21,700 तो आपका basic हो गया और 10,850 आपका यहां पर आपका जो है DA हो गया यह गलती से 0 लग गया है और पिलस 200 रुपिया यहां पर आपका जो है अलग और हो गया और 1200 रुपिया आपका HR हो गया और 185 आपका जो है यह हो गया और 188 के maintenance वाला तो टोटल मिला के 32 मतलव इसमें से कटेगा 3299 में 3299 में कटेगा तो टोटल यहां पर जो आपको मिलेगा ग्रोस पे 32,440 आपको मिलने वाले हैं ठीक है एक साल में दो बार महंगाई भत्ता बढ़ता है लग बग 3-4 प्रशनेट यहां पर सेलरी यहां पर मिलती है तो यह तो रही आपकी सेलरी की बात तो आप अच्छे से समझ गे होंगे आपको कितनी सेलरी मिलने वाली है 32,440 है ठीक है ड्यूटी पॉइंट की मैं बात कर लेता हूं देखिए आपका पहरा ड्यूटी लगती है तीन घंटे की ठीक है हम रहा मतल लगती है नो से पांच देखते होंगे गेम जो बैंक के गेट पर बैठे रहते हैं तो नो से पांच वो दिन-दिन की ड्यूटी होती है पिकेट ड्यूटी भी लगती है 12 घंटे की जैसे किया कहीं पर मंदिर पर चोरहाय उपर मस्जिद पर वहां कई जगे आपकी ड्यूटी भी लगती है एंटी रोमियो ड्यूटी भी लगती है देखे होंगे एंटी रोमियो की जो टीम रहती है उसमें भी आपकी ड्यूटी लगेगी मुवाइल चेकिन मतलब आपकी ड्यूटी लगेगी ठीक है ड्यूटी भी आपकी रहती है जैसे कहीं एक जगे से द बिधायक के साथ में भी फोर्स जो है रहती है और किसी को गर कोट की तरफ से भी किसी को गर दे दी जाती है सिक्योर्टी तो वहां पर भी आपकी डूटी लगती है और जितने राज्ये के उच्पदाधिकारी हैं उनके आवासों पर भी डूटी लगती है ठीक है इसमें कि दोस्तों CCI TNS duty क्या है इसके वारे में जान लो computer duty होती है काई की होती है computer की duty होती है जिसमें कौन कहा duty जा रहा है और उसकी रवानगी रवानगी का मतलब होता है किसी इस्थान से जाना मतलब अगर थाने से कोई किस टेम जा रहा तो उसकी entry करनी और वापस किस समय आया उसकी entry करनी और जब दरोगा किसी मुगेद में की विवेचना करता है तो उसी CC TNS में जाकर बोल बोल के लिखवाता है ठीक है दोस्तों इसक TNS की duty सबसे अच्छी है आपको कभी भी बहार duty नहीं जाना पड़ेगा और इसमें 8 घंटे की काम ही मतलब 8 घंटे से कम की ही duty पड़ती है ठीक है duty hour की अगर हम बात करने कितने घंटे की duty देखिये वैसे तो पुलिस में कोई duty का fix होता नहीं है UP पुलिस की duty का कोई time fix नहीं है इस टाप की भी कोई ऐसी कमी वाली बात नहीं इस टाप भरपूर मात्रा में परंतु अभी तक यह जो है नहीं हो पाया ठीक है उसके बाद में 8 घंटे की और पिकेट duty जो होती है जैसे किसी मंदिर मजजित पर या कहीं वी आई पीस जगे किसी चोरहाय पर जो duty लगती ह है लिखा पड़ी में 12 घंटे की रहती बारहल जो है 9-10 घंटे में ही होती है और इस टाइम के बीच में आप एक एक करके खाने पीने जा सकते है ऐसा नहीं 12 घंटे duty है तो खाना नहीं खाओगे इसके लिए आप जो है अकेले नहीं रहती है दो से तीन लोग रहते है तो आ मिलती है Casualden Hack Famal to class असानी सा जो मिल जाता है तो मिल जाता है और जीट आफकाय से जो होता है यहीं लिए होता है 300 दिन का यह इकठा हो जाता है दोस्तों यह जो है यह 300 300 देस का इकठा होके इसका लाष्ट में जब आप रिटार होते हैं तब आपको इसका वेतनवी मिलता है पूरी सर्विस के दोरान आप जो है 300 दिन का EL जो है इकठा कर सकते हैं इसको आपको लाश्ट में आपको इसका उस समय जो तनखा मिलेगी उसका इसको आपको भुक्तान मिलता है ठीक है मतलब तनखा मिलती है ट्रेनिंग कितने समय की होती है छे माह की ट्रेनिंग होती है छे माह की ट्रेनिंग होगी ट्रेनिंग में अच्छी मसकत करनी पड़ती है पूर सब्सक्राइब दोस्तों देखिए आपकी डूटी थाने पर है और वह आवास खाली है तो सरकारी क्वार्टर मिलेगा नहीं तो बेरग में रहना पड़ेगा या फिर आसपास प्राइवेट आवास लेकर रहना पड़ेगा देखिए यदि आप सरकारी आवास में रहेंगे तो आपको एचारे नहीं मिलेगा और अगर आप बहार रहेंगे प्राइवेट आवास में रहेंगे या बैरक में रहेंगे तो आपको एचारे मिलेगा ठीक है तो इसमें कार्ट बन जाता आसानी से हम लोग बनवा लिए है तो आप लोग भी आसानी से बनवा लेंगे कि यहाँ आसानी से बन जाएगा ठीक है बाद में आके सारे बिल यहां जमा करने पड़ते हैं अपने विभाग के अंदर मतलब ओफिश में और वहां से आपके जो है सारा पैमेंट कर दिया जाता है उसमें थोड़ा सा में लगता है दो से तीन महीने का इसके बाद हम बात करेंगे पोस्टिंग की तो पोस्टिंग की हम बात कर रहे हैं तो पुलिस विभाग में देखें बॉर्डर स्क्रीम लागू है जिसम के कारण आपकी पोस्टिंग आपके होम डिश्टिक को छोड़ कर तीसरे जिले में होती है मतलब आपका जिला छोड़ो साइड वाला भी जिला छोड़ो जो आपका मतलब सीमा लगी है उसके तीसरे जिले में आपकी पोस्टिंग होती है जिस जिले से आपकी सीमा लगी है आपके जिले की उसमें आपकी पोस्टिंग नहीं होगी तीसरे जिले में आपकी पोस्टिंग होगी और चरूरत पढ़ने पर आपको कहीं भी भेजा जा सकता है और रिटार्ड के समय जब आपका रिटार का समय होगा तो आपको दो साल पहले दो साल पहले आपको जो है यह सुविदा दी जाती है कि आप अपने बगल वाले जिले में पोस्टिंग करा सकते हैं जा जिस जिले के हैं उसमें भी आप जो है पोस्टिंग करा सकते हैं है ट्रैनिंग के दोरान देखिए वेतन आपको मिलने वाला है ट्रैनिंग के दोरान आपको 32 या 714 रुपए वेतन के रूप में मिलेंगे और पोस्टिंग होने पर भी यही वेतन मिलेगा अब जैसे गाओं में बहुत बड़ी पर रेलवे हो बैंकिंग हो या फिर आपकी पुलिस हो सब जगहां पर वेतन समान वेतन आपको मिलता है ट्रैनिंग के समय पर ऐसा नहीं है कि ट्रैनिंग में आधा वेतन मिलता है ठीक है तो आप जो है अच्छे में शेयर कीजिएगा ठीक है और चैनल को यादे यादे सब्सक्राइब कीजिएगा तो आसा करता हूं आप लोग जो है अच्छे से पूरा का पूरा जो प्रोफाइल देख लिए हैं इसमें सारी की चीजे में यहां पर बताया हूं आपका बेतन बहतेत आपके आवाज की सुभिधा सब कुछ मैंने रिटन में आ आपको दिखाये हैं बासा करता हूं वीडियो आपको पसंद आई